रादे रादे फ्रेंज कैसे आप सब आप सब होप आप बहुत अच्छे होंगे आज मैं आपके लिए विशेश जानकारी लेके आई हूँ जो आज 10 मई को गोचर हो रहा है मार्स का फोर्थ हाउस में चौथे घर में कंसीरियंस में मार्स जा रहे हैं एक जुलाई तक उस घर कर रहा है फोर्थ हाउस में जो कि उनके लिए हारमशनी पीरियट लेके आ रहा है गुद रिजल्ट लेके आ रहा है कोई भी आपकी कम्प्लेंज है कोई आपकी डिस आपॉइंटमेंस है इस पीरिड में रिजॉल्फ होंगी आप प्लानिंग कर रहे हैं कुछ नई गाड़ लेने की, so वो भी आप ले सकते हैं, this is very good period for you, आपकी remedy है कि आपको silver का bracelet पहनना है, जो की without joint होना चाहिए, उसमें joint नहीं होना चाहिए, ये मंगलवार के दिन आपको पहनना है, tourist, bishop राशी वालों के लिए, ये जो transit take place कर रहा है, ये third house में कर रहा है, ये भाव होता है, बहन भाई का, आपके siblings का, so आपको क्या है, उनकी health related issues आएंगे, health related problems create होंगे, अपने भाई बहन का ध्यान रखना है, आपको unnecessary conversations में, arguments में नहीं पढ़ना है, अपने workplace पे, उसका भी ध्यान रखना है, और आपके लिए कुछ short trips भी plan हो सकते हैं, आपकी remedy है कि आपको 4 bananas, केला लेकर हनुमान जी के मंदि में donate करना है, मंगलवार के दिन, Gemini, Mithun Rashi, Mithun Rashi वालों का ये transit take place कर रहा है, second house में, second house creates, खर्चे लेके आएगा आपके लिए, आप अपने workplace पे, जब भी किसी से conversation करेंगे, उनसे बात करेंगे, तो आप bit rude हो सकते हैं, जिससे आपका environment negative हो सकता है, please even pay attention towards your health, गुसा आएग कि आपको donate करना है, संदल वोड, मंगलवार के दिन, संदल वोड is, चंदन की लकडी दान करनी है, मंगलवार के दिन, किंसेरियन, किंसेरियन वालों का ये transit take place कर रहा है, first house, that is Lugan house, Lugan house में अगर मंगल बैठेगा, तो गुसा लेके आएगा, आपकी health related problems लेके आएगा, blood pressure high करेगा, अगर आपको गुसा आएगा, तो आपका relationship खराब हो सकता है, it harms your relationship, even it harms your job, so आपकी remedy है कि आपको गोड और काले तिल के लड़ू बनाकर गवों को खिलाने है, मंगलवार के दिन, लियो, सिंग राशी वालों के लिए ये transit टेक प्लेस कर रहा है, 12th house में, that is very good period for you, इस period में आप अपनी कोई भी dreams fulfillment कर सकते हैं, because this is house related to overseas, overseas, abroad के related आपकी कोई भी इच्छा है, आप वहाँ जाकर पढ़ना चाते हैं, आप वहाँ जाकर settlement करना चाते हैं, this is very good period for you, but इसके इला और married life में कुछ disputes आएंगे, so आपकी remedy है, कि आपको good और चना, young boys में दान करना है, Tuesday के दिन, वर्गो, तुला राशी, तुला राशी वालों के लिए ये transit टेक प्लेस कर रहा है, 11th house, 11th house होता है, profits का, आपके लिए financial flow आएगा, जो भी आप financial problems से जूज रहे हैं, वो resolve होंगी वो problem solve होंगी आपके इस period में, financial flow आपका बहुत अच्छा होगा, और आपके business में आपके लिए निरंतरन profits हाएंगे, so, but आपकी married life इसमें easy नहीं रहने वाली है, उसके लिए आपको remedy है, कि आपको एक चुला बनाकर, हनुमान जी मंदर में जाकर दान करना है, डोनेट करना ह Tuesday के दिन, Librians, Librians की ये transit take place कर रहा है, 10th house, Karma house, Karma house में आप अपने workplace पे बहुत strong show होंगे, आपके workplace पे अगर आप किसी के साथ clash करेंगे, किसी के साथ fight करेंगे, तो जो profits आपको आ रहे होंगे, वो Mars आपको losses results देगा, so, आपको किसी के साथ fight नहीं करना है, किसी से साथ clash नही करना है, और married life में ये dish, harmony और tensions लेकी आएगा, disputes create करेगा, so, आपकी remedy क्या है, कि आपको लाल मसूर की दाल डोनेट करनी है, मंगलवार के दिन, कहीं भी करें, मंदिर में करें, गुर्द्वारा में करें, लेकिन आपको लाल मसूर की दाल डोनेट करनी है, Scorpions, Scorpions का ये transit take place कर है, 9th house में, जो की house है, father का, आप अपने father के साथ conflict हो सकते हैं, आप दोनों के बीच में लड़ाई जगडा हो सकता है, please take care of your health of your parents, उसमें भी कुछ disputes आ सकता है, कोई problems आ सकते हैं, जो की it causes to dangerous, dangerous problems create हो सकते हैं, so, आपको अपने बहन भाई के साथ relation अच्छा बना कर चलना चाह है, धनु, धनु राशी वालों के लिए, यह transit टेक प्लेस कर रहा है, 8th house, जो की आपकी financial difficulties ले के आएगा, आपके in-laws के साथ, आपका dispute चलेगा, और आप, please be conscious while driving, क्योंकि आपका accident होने का भी योग बन रहा है, this period is overall not good for you, so, आपकी remedy है कि आपको 108 बार मंगल बीज मंतर का ज Tuesday, Capricorn, Capricorn राशी वालों का यह transit टेक प्लेस कर रहा है, 7th house में, 7th houses of spouse, आपके spouse का nature aggressive होने वाला है, जिसके कारण आपकी married life में problems create होने वाली है, लेकिन आपकी जो workplace पर environment है, वो आपकी favor में होगा, please stop wasting your time, so, आपको, आपकी remedy है कि आपको बजरंग बान का part every Tuesday करना चाहिए, Aquarius, Aquarius, कुम राशी वालों का यह transit टेक प्लेस कर रहा है, 6th house में, that is very good for your workplace, आपके praise हो सकती है अपने आपके workplace पर, आप अपने काम के लिये जाने जाएंगे, आपकी praise होगी, आपके काम को award मिलेगा, but sidewise, आपकी married life में कुछ problems आ सकती है, आप अपने naan का side, maternal side में आपकी हो सकते हैं, कुछ argues हो सकते हैं, कुछ problem create हो सकती है, so आपकी remedy है कि आपको एक pomegranate, that is annaar, annaar का plant लगाना है, कहीं भी, garden में या पार्क में, उसको सीचे भी, उसको अकेला लगाएं नहीं, उसको पानी दे, उसको सीचे भी, मंगलवार के दे, पाइस, पाइस मीन राशी, मीन राशी वालों के लिए ये transit टेक प्लेस कर रहा है, फिफ्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस में, ये क्या लेके आएगा, conflict between your relationship, अगर आप एक किस रिलेशन्शिप में, आप boyfriend, girlfriend या, husband, wife हैं, तो आपके romantic relationship में, ये conflict लेके आएगा, और आपके ब economics में, difficulties लेके आएगा, but आपकी income में increase करेगा, so आपकी remedy है, कि आपको wheat लेकर, शिव मंदर में जाकर, शिवलिंग पर donate करनी है, मंगलवार के दिन, रादे रादे friends, thank you for watching my channel, hope आप सबको मेरी remedies easy और अच्छी लग रही होंगी, so please मेरे channel को like, subscribe, share जरूर किया कीजिए, और comment जरूर कीजिए, अगर आपको कोई भी problem है, कोई भी difficulty है, मेरा number आपको नीचे channel में दिया जाएगा, so रादे रादे friends,